नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मैं आपका दोस्त मित्रों सुनील शास्त्री और आप देख रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से एस्ट्रोलॉजी की कुछ विशेष और स्पेशल एडिशनल बातें। प्रिय मित्रों, हम इसमें बात करने वाले हैं वीडियो में कि और डिस्कस करने वाले हैं vakri mangal के ऊपर। दोस्तों, जैसे कि आपने सुना है कि, और अगर नहीं सुना तो मैं आपको बता देता हूं, कोई भी ग्रह दोस्तों हमारे हॉरोस्कोप में शुभ हो या अशुभ हो, वो ग्रह जो है, जैसे कि कोई शुभ, चाहे मंगल की बात आप कर लीजिए, मंगल है और मंगल यदि शुभ बैठा है तो मंगल शुभ ही करेगा, ऐसा आपका मानना है महादशा के अंतर्गत या वक्री होकर के, या यदि मंगल शुभ बैठा है तो शुभता ही प्रदान करेगा। लेकिन दोस्तों होता ऐसा है कि जो शुभ ग्रह है वो शुभता प्रदान करता है उस घर से रिलेटेड जिस घर में वो बैठा है और जिस घर में ग्रह गोचर में आ रहा है। लेकिन दोस्तों कई बार वही ग्रह जो है कई और भावों से रिलेटेड, यानी कि और घर से रिलेटेड जो है अशुभ फल भी प्रदान करता है, यानी कि उसकी दृष्टि के दृष्टि मात्र के प्रभाव से जो है वो हाउस, यानी कि जिस हाउस में उसकी नज़र पड़ रही है। और जैसे कि हर एक ग्रह का एक रूल है, उसकी जो दृष्टि है, विज़न है, वो भी शास्त्र के द्वारा क्लियर किया गया है और निर्धारित किया गया है कि जैसे कि मंगल है, मंगल अपने से चौथे घर में, आठवें घर में, सातवें घर में, इन तीन घर को पूर्ण दृष्टि से देखता है। और इन तीन घरों में यदि उसकी कोई मित्र राशि हुई तो वहाँ पर जो है वो शुभ प्रदान करता है, और यदि शत्रु राशि हुई दोस्तों तो वहाँ पर जो है शत्रुता प्रदान करता है, यानी कि दुष्परिणाम देगा, कुप्रभाव करेगा। उसी प्रकार से दोस्तों आ, कोई भी ऐसा ग्रह जो अशुभ है हमारे हॉरोस्कोप में या महादशा के अंतर्गत, लेकिन वो अशुभता ज़्यादा भले ही देता है, लेकिन कहीं-कहीं वो है जो है अपनी दृष्टि के प्रभाव से जो है शुभता भी प्रदान करता है। तो दोस्तों वही चीज़ यहाँ पर लागू होती है। और vakri mangal के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। इससे पहले कि डिस्कस स्टार्ट करें, आपसे रिक्वेस्ट है कि please do this my channel subscribe and don't forget the press bell icon. अगर आप पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आइए स्टार्ट करते हैं इस इंट्रो के बाद में vakri mangal के अशुभ और शुभ फल पर।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम
दोस्तों, आपका वंस अगेन welcome है। प्रिय मित्रों, हम बात कर रहे हैं vakri mangal पर, और vakri mangal क्या शुभता प्रदान करने वाला है, क्या करेगा या की है। तो जो भी है, जो तीनों भूत भविष्य वर्तमान के सिचुएशन को, मंगल की vakri mangal के शुभ और अशुभ फल को आप खुद ही बेहतरीन तरीके से जान सकते हैं। दोस्तों, इसमें जो है मैं समझाने वाला जो मैंने कार्य किया है और जो इसमें एक्सप्लेन mangal vakri mangal को किया है, और वो इस टाइप में मैं कर रहा हूँ एक्सप्लेन कि जिसका मंगल जो है दोस्तों, चाहे फर्स्ट हाउस में हो या फर्स्ट हाउस से ट्वेल्थ हाउस तक किसी भी घर में मंगल हो, तो उसका आप जो है खुद ही जायजा लगा सकते हो हमारे वीडियोस देख करके कि आपका मंगल जो है आपको शुभता प्रदान करने वाला है या फिर अशुभता प्रदान करने वाला है, शुभ फल देने वाला है या फिर अशुभ फल देने वाला है। इस बात को आप अच्छी तरीके से खुद ब खुद जो है एनालिसिस कर सकते हैं दोस्तों। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस पॉइंट को। तो मंगल के बारे में मैं बात करना चाहता हूं दोस्तों सबसे पहले कि मंगल जो है हमारी कुंडली में और हमारे शरीर में, हमारे जीवन में किस किस किन किन चीज़ों का कार्यकर्तृत्व करता है, यानी किन किन चीज़ों पर प्रभाव होता है, कौन कौन सी ऐसी जो पार्ट्स होते हैं या कौन कौन से ऐसी चीज़ें होती हैं जो जिन चीज़ों से मंगल प्रभावित होता है, मंगल के द्वारा हमें मिलती है। चाहे वो हमारे शरीर में कोई गुण हो, हमारा शरीर हो, या फिर हमारे शरीर के द्वारा कर्म हो, या फिर उसके द्वारा मिलने वाले कोई फल हो, उन कौन कौन से ऐसे फल हैं जो प्रदान करता है मंगल। मंगल के अंडर यानी कि मंगल के बैनर तले जो हमें जो जो चीज़ें हमें मिल सकती है भविष्य में और जो जो गुण आदत हमें फैक्टेबल हमारे शरीर पर हमारे जीवन में हो सकते हैं, वो क्या है, तो उन पर बात करते हैं दोस्तों। जो मंगल है, और मंगल जो है हमारे सबसे पहले जो शरीर पर बहुत बड़ा प्रभाव करता है, यानी कि मंगल जो है शरीर का भी कारक है। शरीर को मंगल रखना, शरीर को पुष्ट रखना, शरीर को स्वस्थता देना, ये हमारा मंगल हमें दिखाता है। तो शरीर की पुष्टता, शरीर की तुष्टता, शरीर की पावर शक्ति, जिस जो भी हम कह सकते हैं उस शक्ति पुंज को, तो वो सब शक्ति को प्रदान करने वाला मंगल है दोस्तों। तो यहाँ मंगल जो है स्वास्थ्य, बहुत अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करने वाला एक ग्रह है। इसके रिगार्डिंग ही हम स्वास्थ्य को और अपने शरीर की लंबी लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, इन सब चीज़ों को भाप सक-, सकते हैं मंगल के द्वारा। यानी कि मंगल ये सारी चीज़ें जो है प्रोवाइड करता है हमें हमारे जीवन में। दूसरा जो है दोस्तों, हमें जो है एक आज्ञाकारी पुत्र के रूप में भी मंगल ही ऐसा फल देता है हमारे जीवन में। यानी कि यदि हमारे जीवन में जो पुत्र है वो मंगल के द्वारा देखा जा सकता है कि मंगल कितना पुष्ट है, कितना अच्छा है हमारी हॉरोस्कोप में, और वो हमारे पुत्रों को कैसा बनाने वाला है, हमारे पास पुत्र होंगे या नहीं होंगे, और होंगे तो वो किस टाइप में होंगे, वो क्या करने वाले हैं पुत्र। दूसरा दोस्तों, मंगल जो है, मंगल कारक है मैरिड लाइफ का, यानी कि मंगल से देखा जा सकता है अपनी मैरिड लाइफ के बारे में, यानी कि मैरिड लाइफ को सुखी रखना या दुखी रखना, ये मंगल के बैनर के तले आता है। और दूसरा दूसरा पॉइंट है दोस्तों, सरकारी, जो सरकारी जॉब पाना चाहते हैं या फिर जो इच्छा रखते हैं या जिनके पास है सरकारी या मिलने वाली है जिनको, तो वो सरकारी जो भी गवर्नमेंट जॉब्स होती हैं, चाहे वो हाईएस्ट पोस्ट की हों, आईएएस, आईपीएस या फिर गजिस्टेड ऑफिसर या फिर जो भी बड़ी-बड़ी पोस्टें जो सरकारी होती हैं, वो सारी पोस्टों के दाता और देने वाले जो होते हैं मंगल होते हैं। जिनके मंगल बहुत पावरफुल और अच्छे होते हैं, अच्छी शक्ति वाले और अच्छे सिचुएशन कंडीशन में बैठे हुए हॉरोस्कोप में, उन्हें जो है सरकारी नौकरी देने का काम भी मंगल के द्वारा ही होता है। दूसरा दोस्तों, दीर्घायु, लंबी आयु को देने वाले भी मंगल होते हैं। जिनका मंगल बहुत पुष्ट होता है, अच्छा होता है, उनकी दीर्घायु बहुत बढ़िया दीर्घायु होती है। और जिनका मंगल जो है आ, बिल्कुल वीक होता है या फिर अशुभ ग्रहों के साथ में घिरा होता है, तो वहाँ पर जो है आयु भी उसी प्रकार से ग्रहों के अकॉर्डिंग जो है कम या ज़्यादा हो सकती है। इसलिए आयु के देने वाले भी जो है मंगल होते हैं। दूसरी बात आ, इस पर हम देखते हैं मंगल। मंगल धन के, धन वैभव, प्रॉपर्टी से रिलेटेड फल देने के का कार्य जो है मंगल का होता है हमारे हॉरोस्कोप में। तो प्रॉपर्टी पैतृक संपत्ति जो होती है, या फिर हम अपने जीवन में जो अर्निंग करते हैं, उस अर्निंग से हम प्रॉपर्टी मकान बना पाएंगे, नहीं बना पाएंगे, या हमें विरासत में मिलेगा, ये सारी चीज़ें जो है प्रॉपर्टी से के रिगार्डिंग जो भी चीज़ें हैं वो मंगल के द्वारा हमें हम देखते हैं हॉरोस्कोप में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो व्यक्ति वो धर्मात्मा होगा, पापी होगा, दुष्ट होगा, दुराचारी होगा या उसका स्वभाव अच्छा होगा, ये सारी चीज़ें जो है देखी जाती है मंगल के द्वारा, मंगल के बैनर तले आती हैं। जीवन में किसी राजसिक पद पर या राजा के समान या राजयोग बनाएगा, ये भी मंगल के द्वारा ही होता है। वैभव, राजा के समान जो भी लोग वैभव जीवन में पाते हैं, नेम फेम, नेम फेम का जो दाता है वो भी मंगल ही है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, मंगल के कारकत्व में जो चीज़ें और आती हैं वो है माता की, यानी कि माता की सिचुएशन, माता की अच्छी सिचुएशन भविष्य में होने होने वाली अपनी माँ की, या फिर अच्छी या बुरी। साथ में दोस्तों लाइफ को बहुत इजीली तरीके से ऐसे कैसे व्यक्तियों को जो आ, मिल जाती हैं, प्रोग्रेस मिल जाती है, वो भी मंगल के द्वारा होती है। कई लोग आपने देखे होंगे कि वो जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं और स्ट्रगल करके ही उन्हें कुछ मिलता है। लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल स्ट्रगल नहीं करते, सिर्फ हाथ हिलाते हैं और या जवान हिलाते हैं और घर में बैठे बैठे लाखों और करोड़ों रुपए भी कमाते हैं। तो ये मंगल का ही प्रभाव है। मंगल के ही द्वारा जो है वो यानी कि जीवन में बहुत अच्छी प्रगति कर पाते हैं, होनहार बच्चे बन पाते हैं। ये मंगल का ही प्रभाव है, क्योंकि मंगल यदि आप देखेंगे तो टेंथ हाउस जो होता है, टेंथ हाउस से रिलेटेड अगर आप फल देखेंगे तो टेंथ हाउस में मंगल जो है बहुत ज़्यादा दशम मंगारिका ऐसा सा जाता कुलदीपका, तो वो जो है दसवें भाव से भी रिलेटेड बहुत अच्छा फल देते हैं। साथ में आयु की बात, मृत्यु और जीवन के भी दाता कुंडली में, क्योंकि अष्टम स्थान यदि आप देखें और लग्न आप देखें तो मेष यानी कि लग्न, शरीर की पुष्टता, शरीर का बल, वैभव, शक्तिशाली, ये मंगल ही लग्न से बनाते हैं। और दूसरा अष्टम के यदि खाली हाउसेस की अगर हम बात करें तो आठवां घर जो है वो मंगल का है लाल किताब के अनुसार। तो लाल किताब ये कहती है कि अष्टम ग्रह का मालिक यदि पुष्ट है और अच्छा स्थिति में बैठा है तो वो जो है बहुत ही शक्तिशाली व्यक्ति को और दीर्घायु और अनेक प्रकार के शस्त्राघातों से, शत्रुओं से, मारपीट से, एक्सीडेंटल केसेस से बचाने वाला जो है ये भी यहाँ पर यानी मृत्यु का कारक यहाँ पर जो है और दीर्घायु का कारक जो है वो भी मंगल यहाँ पर देखा जाता है दोस्तों। तो मंगल से ये चीज़ें भी यहाँ पर हमारे जीवन में हर एक व्यक्ति को इसका लाभ या कुलाभ, लाभ या हानि, ये दोनों चीज़ें जो हैं मिलती हैं हर एक व्यक्ति को मंगल के द्वारा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मंगल से और भी रिलेटेड कितने फल हमें हमारे जीवन में मिलते हैं। दोस्तों दाम्पत्य जीवन की बात तो मैंने कही कि मंगल से देखी जाती है। यदि मंगल किसी का खराब है तो उसका दाम्पत्य जीवन जो है अच्छा नहीं रह सकता। यदि मंगल अच्छा है तो दाम्पत्य जीवन जो है बहुत अच्छा और सुखी खुशहाल होता है दोस्तों। इसके अलावा मेरे दोस्तों इसमें जो है मंगल का जो कारकत्व है और शरीर से संबंधित जो चीजें हैं वो है साहस।
यानी कि मंगल किसी का जब अच्छा होता है तो ऐसे व्यक्ति बहुत साहसी होते हैं, और वहीं मंगल क्रूर ग्रहों से घिरा होता है या वीक पड़ा होता है या आठवां बारहवां छठा होता है तो दोस्तों ऐसे व्यक्तियों के अंदर साहस बिल्कुल नहीं होता, चाहे जो कॉन्फिडेंस लेवल भी कम होता है, साहस, सहन शक्ति, ये सारी चीज़ें नहीं होती। आ, साथ में शक्तिशाली भी मंगल ही बनाता है व्यक्ति को, मन से, हृदय से। कई कई लोग जो है मन से बड़े पक्के होते हैं, तो वो चीज जो है मंगल ही देता है। धन वैभव मंगल देने वाला है। जीवन में दोस्तों हम जो मेहनत करते हैं पद के लिए, प्रतिष्ठा के लिए, यानी कि नेम और फेम और पावर, पोस्ट के लिए, तो पोस्ट जो है जीवन में अच्छी पोस्टों पर लाना, अच्छी पोस्टों पर पहुंचाना दोस्तों ये भी मंगल का ही काम होता है। इसलिए दोस्तों जीवन में मांगलिक कार्य जो भी होते हैं मंगल के द्वारा, यानी कि आपसे संबंधित मांगलिक कार्य हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, या कितने होंगे, ज्यादा होंगे कम होंगे, इसका दाता भी दोस्तों मंगल ही है। इसलिए मंगल का पुष्ट होना, मंगल का शक्तिशाली और अच्छा होना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। साथ में धैर्य, पेशेंस, धैर्य भी वही रख सकता है जिसका मंगल बहुत स्ट्रांग हो, उसके अंदर धैर्य। और साथ में मंगल जिन लोगों का बहुत अच्छा होता है उनके अंदर दैवीय गुण होते हैं, दैवीय शक्ति होती है, इनविजिबल पावर होती है। अक्सर आपने देखा होगा कई लोग बोलते हैं तो वो सत्य हो जाता है, कई लोग लोगों को राय देते हैं तो उस राय पर जब कोई चलता है तो वो जरूर जो है निश्चित रूप से सफल हो जाता है। तो ये मंगल का बहुत बड़ा प्रभाव जीवन में, ये मंगल का ही प्रभाव है। साथ में दोस्तों अगर मंगल खराब है तो व्यक्तियों के साथ में कई बार ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जहां वो बंधन कारक हो जाती है, यानी कि कई केसेस से रिलेटेड या किसी भी कारणवश वो बंधन में आ जाते हैं, यानी कि जेल में बंद हो जाते हैं, या फिर आ, किसी का झूठे अपवाद में या कारण, किसी भी कारणवश जो है वो बांधे जाते हैं, अगवा कर लिए जाते हैं, या फिर एक्सीडेंटल के शिकार होते हैं। तो वहाँ पर जो है मंगल ही उनका अशुभ और वीक होता है। लेकिन मंगल जिनका शक्तिशाली होता है वो बंधन, कोई भी बंधन जैसे रिलेटेड कोई भी कार्य जीवन में ऐसा कोई आ, कोई केस हो जाता है तो वह मंगल ही उन लोगों को अपनी शक्ति और प्रभाव के द्वारा बचा लेता है, तो बंधन मुक्त कर देता है। जीवन में मकान बनाना है, बना है या अचानक प्रॉपर्टी मिली है, वो उसका कारण भी मंगल है। मकान, दुकान, राजा के समान संपदा या फिर राजा जैसा जीवन मंगल देता है। जीवन में सरकारी नौकरियां मंगल देता है। नौकरी, अच्छी नौकरी मंगल देता है। और अहम, ईगो, कई लोगों को अपने ईगो हर्ट कर होने में दिक्कत होती है, वो अपने ईगो को कभी हर्ट नहीं कर सकते। तो ये ईगो का प्रभाव भी जो है मंगल देता है। साथ में जीवन में जो हमारा व्यवहार है, कल्चर है, नेचर है, उसमें जो सौम्यता, बहुत ही कई लोग बहुत प्यार से और बहुत अच्छे से डील करते हैं लोगों को। और कहीं जो है क्रोध का, कई लोग क्रोध, क्रोधित रहते हैं, क्रोध जैसा मुख होता है या क्रोधित रहने वाले होते हैं दोस्तों। तो वहाँ जो है मंगल मंगल का ये कारकत्व है, यानी कि मंगल से रिलेटेड क्रोध है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें जो है मंगल से संबंधित है। अब हम जानते हैं दोस्तों इसके बाद कि mangal vakri mangal जो किस किस सिचुएशन में हमें अच्छा, बुरा, शुभ और अशुभ फल दोनों ही प्रकार के फल जीवन में देता है। तो दोस्तों आइए करते हैं स्टार्ट इस पॉइंट को कि क्या है मंगल और किस किस सिचुएशन में सही फल हमें दे सकता है। vakri mangal का अर्थ क्या है, यानी कि vakri mangal का मीनिंग क्या है सही, आपको मैं एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूं। दोस्तों vakri mangal का मतलब है वक्री, जैसे कि मैंने आपको पहली वाली वीडियो में कहा कि vakri grah के बारे में, सभी वक्री ग्रहों के बारे में और वक्री शब्द के बारे में विशेष ये वीडियो आपको पहले बनाई। यदि आपने नहीं देखी हो तो चैनल पर जाकर के vakri graha सर्च कीजिए Astrologer Sunil Shastri करके, और तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी, या फिर प्लेलिस्ट में जाकर आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो दोस्तों वक्री का मतलब, vakri mangal का अब यहाँ अर्थ ये निकलता है कि मंगल अब जो है जितनी उसकी चाल थी, स्पीड थी, रूटीन में जितनी स्पीड थी, उससे अब काफ़ी तीन गुना कम, यानी कि धीरे हो गया है चलता, उसका चलना जो है अब वो तीन गुना कम हो गया है और वो बहुत धीरे से चल रहा है, आराम से चल रहा है। तो vakri mangal जो है जब धीरे चलेगा दोस्तों, तो वो उसकी चाल जब धीमी हो जाएगी तो वो निश्चित रूप से अपनी जिस राशि पर वो बैठा है, आपकी ग्रह दशाओं के अंतर्गत, महादशाओं के अंतर्गत या ग्रह गोचर में जब भी वो चलेगा, तो दोस्तों वो अपनी राशि पर और अपने घर को और जिस कंडीशन पर बैठा हुआ है उस कंडीशन के हिसाब से अब वो अपनी राशि और अपनी दृष्टि से जो राशियाँ, जो घर उसने देखने हैं, उन घरों पे बहुत अच्छे तरीके से अब वो अपनी दृष्टि डाल पाएगा। उनका देखभाल या फिर जो फल मंगल ने देना है, vakri mangal ने, वो अपना फल बहुत अच्छे तरीके से अब देने वाला है।
क्योंकि दोस्तों कोई भी कोई भी व्यक्ति यदि बहुत तेजी से चल रहा है और चलते चलते अचानक से उसका घर पड़ गया या अपना कोई व्यक्ति जो है जान पहचान का मिल गया तो उसे हेलो हाय तो करेगा, है ना, बिल्कुल करेगा। लेकिन यदि वही स्पीड बहुत कम है उसकी और बहुत आराम से चल रहा है, उसे कोई वर्कलोड नहीं है और बहुत आराम से चल रहा है, लेकिन अगर रास्ते में उसे वही कोई अपना या अपना घर या अपना कोई व्यक्ति मिल गया तो निश्चित रूप से उसके पास समय है तो वो बहुत अच्छे तरीके से पूछेगा कि हाँ जी आप नमस्कार भी करेगा, हाय हेलो भी करेगा और भी बहुत सारी बातें हाल के धीरे धीरे चल चलते हुए जो है बहुत सारी बातें कर लेगा, यानी पूरा देखभाल करके और अच्छे तरीके से हालचाल पूछ करके और निकल लेगा। उसी प्रकार से ग्रह भी जब वक्री हो जाता है, मंगल जब वक्री हो जाएगा तो वो अपना घर जहाँ बैठा है, अपने से आगे वाला घर और अपने से जो दृष्टि में जो घर उनके नियमित रूप से जो देखते हैं दृष्टि के अनुसार, उन घरों की भी बहुत अच्छे तरीके से देखभाल करते हुए आगे बढ़ेगा। इसीलिए vakri grah को कहा गया, vakri mangal को कहा गया कि अब vakri mangal का जो प्रभाव है, जो फैक्ट है, जो फल देने का तरीका है दोस्तों, वो अब तिगुना अधिक हो जाएगा, तिगुना शक्तिशाली के रूप में शक्तिशाली होकर के उन फलों को उतने रूप में देगा, यानी कि जितना पहले रूटीन में देता है, नियमित रूटीन में जितना दे पाता था, उससे अब तीन गुना अधिक फल मंगल जो देना देने वाला है आपको वो देगा। अब वो फल दोस्तों बुरा भी हो सकता है और शुभ भी हो सकता है, क्योंकि दोस्तों आ, vakri mangal का अर्थ मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से vakri mangal का अर्थ हो गया कि तिगुना शक्तिशाली अब वह ग्रह हो गया, चाहे वो मंगल हो, शनि हो, बुध हो या फिर इन पांच ग्रहों में से कोई भी हो। तो जब वो वक्री हो जाता है हमारी हॉरोस्कोप में दोस्तों, तो बहुत शक्तिशाली हो जाता है। अब वो यदि ग्रह खराब होगा आपके लिए तो वो उतना ही तीन गुना रूप में आपको जो है बुरा इफेक्ट देने वाला है। उन घरों से रिलेटेड या उसकी सिचुएशन अच्छी नहीं है तो वो अब आपको जो है बुरा तिगुना तिगुने रूप में तीन गुना बुरा फल देने वाला है। लेकिन वही vakri grah अगर शुभ स्थिति में, अच्छी कंडीशन में है तो तब भी वो आपको जो है उस शुभता को तिगुना बढ़ा देगा। उस ग्रह से संबंधित जो घर होंगे, उस ग्रह से संबंधित जो दृष्टिपात उसका जहाँ जिन जिन घरों में पड़ेगा या फिर जिस घर में है, जिस राशि में है, उससे शुभ राशि से संबंधित वह तीन गुना अब आपको फल, शुभ फल देने वाला है, उस ग्रह से संबंधित जो भी फल होंगे। तो दोस्तों ये मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया। अब बात करते हैं कि vakri mangal की क्या ऐसी कंडीशन है, ये सभी के लिए एक सामान्य फल है जिससे कि सभी जो है समझ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर vakri mangal का क्या ऐसा फल है, कौन सी ऐसी कंडीशन है, कौन सी ऐसी सिचुएशन है जिन सिचुएशन में मंगल अच्छा फल देगा और कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें जो है मंगल अशुभ फल प्रदान करेगा वक्री होकर के। तो दोस्तों आइए जानते हैं मंगल की सिचुएशन। सबसे पहली मैं आपको बता दूं कि एक तो मेष राशि में, कुंडली आपके सामने है, कुंडली में आप देखिए मेष राशि में मंगल हो, कुंडली के कहीं भी एक हो और उसमें मंगल हो, तो ये उसकी गुड कंडीशन है मंगल की। उसके बाद में वृश्चिक में, यानी कि एट, जहां भी आठवीं राशि वृश्चिक राशि होरोस्कोप में कहीं भी किसी भी घर में हो और उस वृश्चिक राशि पर यदि मंगल है तो ये दूसरी उसकी गुड कंडीशन है, पावरफुल कंडीशन है। और तीसरा है टेन नंबर, यानी कि दसवीं राशि, दसवीं राशि है मकर राशि। दसवें नंबर पर कुंडली के किसी भी घर में यदि मंगल है तो समझिए ये तीसरा पॉइंट है मंगल के गुड होने का। यानी कि इन तीन पॉइंटों में दोस्तों मंगल की सिचुएशन कंडीशन बहुत ही गुड है। और यदि ये तीनों कंडीशन आपकी, इन तीनों कंडीशन में से एक भी सिचुएशन कंडीशन यदि आपकी कुंडली में है मंगल की, तो समझिए आपका मंगल जो है आपको वक्री होकर के बहुत ही बेहतर, उत्तम और तीन गुना अधिक शक्ति के साथ में आपको उससे मंगल से संबंधित जो भी शुभ फल होते हैं वो देने वाला है। अब शुभ फल मंगल से संबंधित क्या-क्या फल होते हैं, मंगल से संबंधित क्या-क्या हमारे जीवन में शुभता अशुभता होती है, वो आपको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिया। तो दोस्तों मेष में, वृश्चिक में और मकर में, अब ये इन तीनों में क्यों है शक्तिशाली और गुड कंडीशन में मंगल? क्योंकि मेष राशि और वृश्चिक आठवें नंबर की राशि, ये दोनों राशियां मंगल की राशियां हैं, यानी कि स्वग्रही इन घरों में, इन राशियों में मंगल हो गया, इसलिए गुड कंडीशन हो गई। दो तो ये हो गए। और तीसरा पॉइंट है मकर का। मकर में हमेशा मंगल उच्च का हो जाता है। मकर राशि में मंगल उच्च का हो जाता है और उच्च का मंगल जो है बहुत ही शुभ कारक होता है आ, हमारी हॉरोस्कोप में। मंगल से संबंधित जितने भी फल होते हैं वो शुभता प्रदान करता है, चाहे वो गवर्नमेंट सर्विसेज हो, चाहे वो आपके साहस की बात हो, चाहे आपके शुभ कर्मों की बात हो, और भी एवरीथिंग, जो भी मंगल से रिलेटेड जो भी गुण और फल हैं उनमें जो है। लेकिन इन तीनों में जो है बहुत अच्छा गुड कंडीशन में मंगल है, आ, लेकिन जब वक्री हो जाता है तो दोस्तों इन जो फल वो दे ही रहा है अच्छा, उस फल को वो अब तिगुना शक्ति के साथ में, तिगुने रूप में और शक्ति के साथ में आपको वो शुभ फल प्रदान करता है दोस्तों। तो ये है मंगल की गुड कंडीशंस। इसके अलावा दोस्तों मंगल को मैं आपको हॉरोस्कोप में दिखा देता हूं, कुंडली में आप देखिए, मंगल माना कि अगर मेष राशि में है तो मेष राशि से जिस जहां पर है, क्योंकि vakri grah हमेशा दो घरों का फल देता है। दो घर कौन से हैं? एक वो घर जिस घर में वो बैठा है, जैसे कि मेष राशि में बैठा हो और उसका वृष राशि अगली पड़ गई, तो उन दो राशियों, दो घरों का फल देगा। यदि मेष में, वृश्चिक में, मकर में है तो अगले घर का भी फल शुभ देगा। लेकिन जैसे कि सपोज that मंगल मेष राशि में है कुंडली के किसी घर में, पर वहां से अब वो अपनी दृष्टि से भी शुभ फल, अपनी दृष्टि से भी फल करेगा। जैसे कि अपने से मंगल हमेशा अपने से चौथा घर, चौथे घर का, अपने से मंगल से चौथे घर का फल वो प्रदान करेगा। सपोज that मंगल आपके लग्न में है तो लग्न से चौथा घर यदि देखता है तो दोस्तों चौथे घर में मंगल की जो दृष्टि है वो दृष्टि के प्रभाव से जो है अब यहाँ पर जो है चौथे हाउस में देखने पर वो आपकी जो लाइफ जो है वो स्ट्रगल में कर देगा, यानी कि बहुत ही संघर्ष में कर देगा। क्योंकि हालांकि वो आपको सब कुछ, अब आप कहेंगे संघर्ष में कैसे हो रहा है, धन अच्छे मंगल के कारण तो धन धान, नौकरी पेशा, नेम फेम सब कुछ है, लेकिन लाइफ भी तो इसके बावजूद भी तो स्ट्रगल हो सकती है, इसके बावजूद भी तो संघर्ष में लाइफ हो सकती है। अब चौथी दृष्टि के बाद में मंगल देखता है दोस्तों आठवें घर को, चौथा उसने देखा, पांचवा, छठा, सातवां और आठवां। आठवें घर को जब वो देखता है तो यहां पर उसका वो अपना घर है, उसका वो अपना घर है, क्योंकि एट नंबर यहां पर आ गया, तो इसलिए जो है उससे संबंधित फल यहां पर वो देगा कि आपकी आयु को बहुत दीर्घ आयु बना देगा, यानी कि आपकी आयु को लंबी आयु और एक स्वस्थ स्वस्थ हेल्दी व्यक्ति के रूप में कन्वर्ट कर देगा। वहीं दोस्तों सातवीं दृष्टि भी मंगल की होती है, तो सातवीं दृष्टि तो सातवें घर में पड़ी। अब वहां पर राशि छठवीं राशि है, दोस्तों, अब वहां पर जो है सातवीं राशि यानी शुक्र की राशि है। अब शुक्र की राशि है दोस्तों, तो वहां पर जो है शुक्र उनके सम है। मित्र, एक तो मित्र होता है, शत्रु होता है और सम होता है। तो सम है, न शत्रु है न मित्र है, तो वहां पर जो है ठीक ठाक फल देगा, यानी कि आपके वैवाहिक जीवन को और मैरिड लाइफ को बहुत अच्छा, दाम्पत्य जीवन को अच्छा रखेगा, शुभता प्रदान करेगा। तो इसी प्रकार से दोस्तों, अब वो चाहे वृश्चिक में हो तो वो वृश्चिक राशि जहां है वहां से चौथा, आठवां, सातवां और चौथा, आठवां, सातवां इन घरों को देखेगा मंगल। और वक्री होने का कारण यही है, वक्री होने का मतलब यही है कि अब वो जो चल रहा है बहुत धीरे से चल रहा है, धीमी चाल से चल रहा है मंगल। और धीमी चाल से चलने के कारण जो है जो जो घर वो जिन जिन घरों में दृष्टिपात कर रहा है मंगल, और चाहे वो अपना घर हो चाहे दूसरा घर हो, चौथा, आठवां, सातवां घर हो, उन घरों को बहुत अच्छी तरी-, तरीके से देख पा रहा है, इसलिए वहां को, वहां का जो फल है वो तिगुना रूप में देगा। क्योंकि पहले तो अपनी स्पीड में चलता था तो इसलिए जो फल फटाफट दे सका वो दे देता, वो चल देता, लेकिन अब जो है बहुत आराम से चल रहा है तो इसलिए फल को दृष्टि भी काफी देर तक उस घर पर रहेगी और उसका फल, उससे रिलेटेड अच्छा या बुरा फल भी उतना ही ज्यादा देर तक और तेजी से और शक्ति के साथ में उसे प्राप्त होगा। तो दोस्तों ये था मंगल का जो शुभता का प्रभाव। लेकिन वहीं दोस्तों मेष, वृश्चिक और मकर इन तीनों राशियों के अलावा यदि मंगल और राशियों पर होता है या उन रा-, और राशियों को लेकर के किसी और घर में हो तो वहां पर वक्री होने पर मेरे दोस्तों वो कोई शुभ फल प्रदान नहीं करने वाला। वहां, आ, जो है शुभता बिल्कुल मंगल नहीं देगा, क्योंकि वहां वक्री होकर के जो, आ, जिस घर में बैठा है और जिस दृष्टि से देख रहा है वहां पर जो है वो अशुभता प्रदान करेगा दोस्तों। लेकिन इसके साथ में अगर मंगल इन तीन राशियों में ना हो, मेष, वृश्चिक, मकर में, तो, अ, वो जो इसके अलावा यदि नीच राशि में हो, यानी कि मक-, अ, कर्क राशि में मंगल नीच के हो जाते हैं, और कर्क राशि में नीच के होने पर मंगल जो है बहुत ही कुप्रभाव और बुरा प्रभाव कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन सपोज that वो कर्क में है कुंडली में, और कर्क राशि से चौथा, आठवां और सातवां घर यदि दृष्टि से देख रहे हैं तो वहां पर दोस्तों यदि उनकी मित्र की राशि यदि चौथे अपनी दृष्टि के अनुसार पड़ रही है, जैसे कि उनके मित्र हैं मंगल के सूर्य की यदि कोई राशि है जैसे सिंह, गुरु की कोई राशि है जैसे कि धनु और मीन, तो इन राशियों में जो है वो अपना प्रभाव देखने पर जो है कम करेंगे, प्रभाव जो है, या फिर ना के बराबर प्रभाव यहाँ पर दे सकते हैं। बुरा फैक्ट जो मंगल देगा वो नहीं देगा। उसके अलावा जो है सम उनके जो है शुक्र की राशियां यदि हो मंगल की उस दृष्टि से, या शुक्र या मित्र की राशियों पे बैठे हों जैसे कि सिंह राशि में, कर्क राशि में, या फिर धनु में या मीन में, तो वहां पर भी अपना कुप्रभाव ज्यादा नहीं देंगे, ना के बराबर अपना बुरा फैक्ट देंगे। वहीं जो है दृष्टि मात्र से या फिर शुक्र की राशि तुला में बैठे हों, वृष में बैठे हों, या फिर शनि की राशि मकर या कुंभ में बैठे हों, तो वहां पर भी दोस्तों ये जो है अपना अशुभ फल प्रदान नहीं करेंगे और कम ही ना के बराबर ही वहां पर जो है अपनी अशुभता देते हैं। चाहे वो ये राशियां जो राशियां मैंने अब बताई, ये राशियां चाहे उनकी दृष्टि में हो या फिर इन राशियों पर वो बैठे हों, तो वहां पर vakri mangal जो है अपना प्रभाव कम करेगा, ना के बराबर करेगा। इनके अदर अदर जो राशियां वहां पर अपना पूरा बुरा प्रभाव और क्रूर प्रभाव दे सकता है। दोस्तों ये मंगल के बारे में, जो vakri mangal के बारे में जो मैंने आपको सारी इंफॉर्मेशंस दी, इस इंफॉर्मेशन को आपने प्राप्त किया। अब आपसे मैं ये चाहता हूं कि यदि आपको मेरी वीडियो को देखने से, सुनने से कोई लाभ प्राप्त हुआ या तो उसके लिए मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कहें, क्योंकि यदि आप कहेंगे तभी हम जो हैं आगे बुध, वक्री बुध के बारे में, वक्री गुरु के बारे में, वक्री शुक्र के बारे में, वक्री शनि के बारे में जो है आगे वीडियोस बनाएंगे इसी तरीके से। तो दोस्तों आपको हमारी जानकारी कैसी लगी इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और दोस्तों यदि आपको अपनी हॉरोस्कोप से बारीकी से यदि एनालिसिस करवाना है तो उसके लिए जो है आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, या फिर हमारे Whatsapp नंबर पर nine two zero double five seven four five double one पर कुंडली को भेज सकते हैं, अपने डेट ऑफ बर्थ भेज सकते हैं एनालिसिस के लिए, ताकि हम आपको रिप्लाई कर पाएँ।
दोस्तों, ये थी जानकारी vakri mangal के बारे में। तो मुझे लगता है कि अब आपको vakri mangal ka fal अशुभ या शुभ फल देगा वो, और दूसरा वक्री के बारे में पता लग गया होगा कि वक्री क्या होता है, vakri mangal क्या होता है, इसका प्रभाव कैसे मिलता है, कैसे देगा, ये सारी चीज़ें। तो दोस्तों विदा चाहते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। जय Shri Krishna. Thanks for watching this video. साथ में जाते जाते कहूँगा कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे द्वारा आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। और वीडियो आपको बहुत अच्छी यदि लगी है तो हमारे वीडियो को आप शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जो भी वीडियो को देख रहे हैं वो कम से कम शेयर भी करें। Thanks for watching this video. जय श्री कृष्णा।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।